Hello everyone, welcome back to my channel learn with Ruchi. आज हम लोग LCM by common multiple method करेंगे। LCM मतलब क्या होता है? LCM means lowest common multiple, ठीक है। तो ये टर्म आपको और अच्छे से समझ में आएगी जब हम आगे सम करेंगे, राइट। बट आज हम लोग LCM निकालेंगे Common multiple method से। वैसे और दो मेथड होते हैं LCM निकालने के लिए, लेकिन आज हम स्टार्ट कर रहे हैं कॉमन मल्टीपल से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट सम इज, मैं आपको दो सम्स कराऊंगी, एक दो नंबर्स के बीच में, ठीक है, थ्री एंड फोर, और second sum will be LCM of three numbers, right. तो find LCM of three and four. अब इसको करने के लिए आपको मल्टीपल्स पता होने चाहिए कि कैसे निकालते हैं। अगर आपको नहीं पता है तो प्लीज़ आप वीडियो का लिंक मैं शेयर कर दूंगी आई बटन पे, आप वो चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले हम इसमें निकालेंगे मल्टीपल्स ऑफ थ्री एंड फोर, ठीक है। अब थ्री के मल्टीपल्स क्या होते हैं? देखिए वैसे में मल्टीपल्स होते क्या हैं, जैसे थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो ये सारे मल्टीपल्स होते हैं। मतलब आपको थ्री की टेबल ही लिखनी है आगे, थ्री सिक्स नाइन, ये सारे क्या हैं, मल्टीपल्स हैं। जब थ्री को वन से मल्टीप्लाई किया तो थ्री, थ्री को टू से मल्टीप्लाई किया तो सिक्स, फिर नाइन, फिर ट्वेल्व, फिर फिफ्टीन, ठीक है, फिर एटीन, फिर ट्वेंटी वन, फिर ट्वेंटी फोर, फिर ट्वेंटी सेवन, फिर thirty and dot dot dot. क्योंकि मल्टीपल्स जो होते हैं वो एंडलेस होते हैं, तो हमें नहीं पता हमें आगे तक कितने तक जाना है, राइट। तो मैं ये कहूँगी कि आप एटलीस्ट टेन तक लिख दीजिए, ठीक है, टेन मल्टीपल्स लिख दीजिए और आगे डॉट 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 लगा दीजिए। इसका मतलब होता है आगे कंटिन्यू हो रहा है, लेकिन हम नहीं लिखेंगे बिकॉज हमें इतने की ही ज़रूरत है। अब मल्टीपल्स ऑफ फोर लिखेंगे, फोर वन ज़ा फोर, फिर एट, फिर ट्वेल्व, फिर सिक्सटीन, फिर ट्वेंटी, ठीक है, फिर ट्वेंटी फोर, फिर ट्वेंटी एट, फिर थर्टी टू, फिर थर्टी सिक्स, फिर forty and dot dot dot. अब common multiples of three and four. अब आपको अब आपको कॉमन मल्टीपल्स निकालने हैं थ्री एंड फोर के बीच में कौन से कॉमन है। देखिए थ्री इधर है, थ्री नहीं, सिक्स, सिक्स इधर है, नहीं है, ऐसा चेक करते चलना है एक एक नंबर। नाइन इधर नहीं है, ट्वेल्व, यस ट्वेल्व है। तो सबसे पहले कॉमन मल्टीपल क्या हुआ, ट्वेल्व। उसके बाद फिफ्टीन, फिफ्टीन इधर नहीं है, एटीन, एटीन इधर नहीं है, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन इधर नहीं है, ठीक है, ट्वेंटी फोर, यस ट्वेंटी फोर इधर भी है, एंड इधर भी है, ठीक है। उसके बाद ट्वेंटी सेवन इधर नहीं है, थर्टी इधर नहीं है, तो बस हमें आ, इतने में ही हो जाएगा हमारा। तो अब हम लोग आगे देखते हैं कि common multiples of three and four में हमें क्या लिखना है, twelve comma twenty four comma dot dot dot. Dot dot का मतलब है कि और भी कॉमन हो सकते हैं, लेकिन हमें ज़रूरत नहीं है, हम इसमें डॉट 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 लिख देंगे, राइट। अब देखिए LCM of three and four is, LCM means lowest common multiple. अब कॉमन मल्टीपल तो ये आ गए, अब इन कॉमन मल्टीपल्स में से लोएस्ट कौन सा है, सबसे छोटे वाला, तो सबसे छोटा क्या है, ट्वेल्व, तो बस आंसर इज ट्वेल्व, राइट। तो इस तरीके से हमें और ज़्यादा आगे तक जाने की ज़रूरत नहीं थी, सिर्फ हमें तो सबसे छोटे वाला मल्टीपल था उसी की ज़रूरत थी, इसलिए हमने ट्वेल्व एंड ट्वेंटी फोर लिखा, उसके बाद जो सबसे छोटा था कॉमन मल्टीपल में वो लिख दिया। तो वैसे ये जो common multiple method है, मैं आपको बोलना चाहूँगी ये बहुत छोटे नंबर्स के लिए इजीली यूज़ होता है। जब हायर नंबर्स आते हैं तो ये वाला मेथड हम यूज़ नहीं करते हैं, राइट। तो चलिए अब थ्री नंबर्स के बीच में हम LCM फाइंड करना सीखते हैं। Second sum is find LCM of three, three, six and eight. यहाँ पे मैंने मल्टीपल्स पहले लिख लिए हैं, ठीक है, जिस तरीके से मैंने अभी आपको पहले बताया था, लास्ट में आपको डॉट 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 लगा देना है। अब हम लोग कॉमन मल्टीपल्स देखते हैं, तो यहाँ से स्टार्ट करना है। पहले देखते हैं थ्री, थ्री इधर है, इधर नहीं है, इधर नहीं है, सिक्स इधर है, इधर है, इधर नहीं है। इसी तरीके से नाइन इधर है, इधर नहीं है, इधर नहीं है, ट्वेल्व, ट्वेल्व इधर है, इधर है, बट इधर नहीं है। तो हमें तीनों में होना चाहिए, वही कॉमन लेना है। फिर फिफ्टीन इधर है, इधर नहीं है, इधर नहीं है, एटीन, एटीन इधर है बट इधर नहीं है। इसी तरीके से ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन इधर भी नहीं है, इधर भी नहीं है, ट्वेंटी फोर इधर है, इधर है, इधर है, राइट। तो ट्वेंटी फोर जो है तीनों में कॉमन है, तो इसलिए हम उसको सर्कल कर देते हैं। उसके बाद देखिए ट्वेंटी सेवन इधर नहीं है, इधर नहीं है, थर्टी इधर है, इधर नहीं है। तो आगे और भी कॉमन हो सकते हैं, लेकिन हम अब आगे कितना आगे तक जाएंगे, राइट। तो अब हम लोग common multiples of three, six and eight में लिखते हैं ट्वेंटी फोर, ठीक है, कॉमा डॉट डॉट डॉट, इसका मतलब आगे और हो सकते हैं। अब LCM of three, six and eight में हम क्या लिखेंगे, ट्वेंटी फोर, क्योंकि सबसे छोटा तो ट्वेंटी फोर ही होगा, चाहे आगे और कितने भी आप कॉमन मल्टीपल्स लिख दें, ठीक है। तो इस तरीके से आपको LCM निकालना है बाय common multiple method, ये बहुत इजी है। आ, वैसे LCM निकालने के और दो मेथड होते हैं, एग्जाम में आपको जो भी मेथड से पूछा जाए आप उसी मेथड से निकालिएगा, और अगर कुछ नहीं कहा जाए तो आपको जो मेथड इजी लगे आप वो कीजिएगा, राइट। तो विद दिस ये टॉपिक यहीं ओवर होता है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, एंड अगर मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो देख रहे हैं, तो प्लीज़ चैनल ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप instagram पे मुझे फॉलो करके कोई भी अपनी क्वेरीज हो वो पूछ सकते हैं, राइट। तो Okay, bye, thank you, take care.